नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और ias PCS Pathshala आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम UPPCS में आने वाले एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, जो कि है इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट और उनके हेडक्वार्टर्स। अगर आप देखेंगे तो हर साल आपको दो क्वेश्चन तो मिल ही जाएंगे इसमें, और कई बार ऐसा होता है कि किसी क्वेश्चन के साथ ये पूछ ले जाते हैं तो इनकी संख्या बढ़ भी जाती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और प्रॉब्लम इसके साथ ये है कि ये कहीं मिलता नहीं है। मिलता है इन द सेंस कि एक जगह कहीं नहीं मिलता है, आपको कलेक्ट करना पड़ता है। सो, इस वीडियो में हम यूपी के जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस हैं उनके बारे में बात करेंगे, प्लस इंडिया में भी जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस हैं उनके बारे में बात करेंगे, प्लस उनका हेडक्वार्टर देखेंगे कि कहाँ पे है। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। I would request कि आप जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आप किसी एक नोटबुक में लिखते जाइए ताकि आपको रिवीजन करने में काफ़ी सुविधा हो। इसका pdf मैं अपने Telegram channel पे डाल दूंगा, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से जाके मेरे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही मेरी जो आई डिस्ट्रिक्ट घटना चक्र है उसकी करंट अफेयर की सीरीज़ चल रही है, उसके दो पार्ट ऑलरेडी आ चुके हैं और उसके कुछ और पार्ट भी आने वाले हैं। मेरी कोशिश रहेगी कि इस महीने के लास्ट तक वो पूरा कोर्स ख़त्म कर दिया जाए ताकि आपके पास रिवीजन के लिए सफिशिएंट टाइम रहे। देखिए, उस वीडियो को आप अच्छे से देखिए, उसका फ़ायदा उठाइए, क्योंकि अगर उसका फ़ायदा आप नहीं उठाएंगे तो फिर इतना मेहनत करने का कोई फ़ायदा नहीं है और कंपटीशन बहुत टफ है। सो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा एज दिलाने के लिए मैं उसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि आप उसका पूरा फ़ायदा उठाइए। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। तो आपका सबसे पहला है national environmental engineering research institute. इसको हम नीरी भी कहते हैं, इसको नीरी भी कहा जाता है, और इसका हेडक्वार्टर आपका नागपुर में। देखिए, बहुत समझाने के लिए इसमें कुछ तो है नहीं, डायरेक्ट आपको इंस्टीट्यूशंस देखने हैं, उसके हेडक्वार्टर्स देखने हैं। उसके बाद आपका इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसका मनीला में है, मनीला फिलीपींस। इसके बाद आपका है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये आपका जबलपुर में है। नेक्स्ट आपका है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये आपका न्यू दिल्ली में है। इसके बाद आपका है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, ये आपका आनंद में है। इसके बाद आपका है central food technological research institute, ये आपका मैसूरू में है। नेक्स्ट आपका है कि सेंट्रल सॉल्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये भावनगर में है। इसके बाद देखिए national institute of ocean technology, ये आपका चेन्नई में है। इसके बाद आपका है central arid zone research institute, ये जोधपुर में है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा, ये जयपुर में है। National centre for disaster management, ये आपका न्यू दिल्ली में है। इसके बाद आपका है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी, ये आपका न्यू दिल्ली में। यहाँ पे देखिएगा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी ये आपका न्यू दिल्ली में है, और यहाँ पे आप देखिए national institute of ocean technology ये आपका चेन्नई में। तो ऐसे कुछ मिलते जुलते रहेंगे ना तो उनको स्पेसिफिकली आप मार्क कर लीजिएगा, क्योंकि वो कन्फ्यूजन पैदा करते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, ये आपका हैदराबाद में है। यहाँ पे देखिए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा जो था वो आपका जयपुर में था और ये हैदराबाद में है।
नेक्स्ट आपका है सेंट्रल पैडी रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये आपका कटक में है। National institute of agriculture marketing, ये आपका जयपुर में है। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका देहरादून में है। Wild life institute of India आपका देहरादून में है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी ये आपका पुणे में है। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी आपका पुणे में हुआ और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा आपका जयपुर में हुआ। इसके बाद देखिए आप Indian institute of forest management आपका भोपाल में है। Indian grassland and fodder research institute आपका झांसी में है। Indian national centre for ocean information services, इसको इनक्वायर्स भी कहा जाता है, ये आपका हैदराबाद में है। इसके बाद देखिए सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये आपका लखनऊ में है। ये इंपॉर्टेंट है, आप याद करिएगा। इंपॉर्टेंट तो बेसिकली सारे हैं, बट ये पूछा जा चुका है। इसके बाद आपका सेंटर फॉर इकोलॉजिकल साइंस, ये आपका बेंगलुरु में है। नेक्स्ट आपका है GB Pant institute of Himalayan environment, ये आपका अल्मोड़ा में है। इसके बाद आपका है central institute of Indian languages, ये आपका मैसूरू में है। ये क्वेश्चन पिछले साल पूछा जा चुका है। इसके बाद आपका है centre for cellular and molecular biology, ये आपका हैदराबाद में है। नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका लखनऊ में है। Central institute of sub tropical horticulture आपका लखनऊ में है। National academy of agriculture research management आपका हैदराबाद में है। डायरेक्टोरेट ऑफ वीट रिसर्च आपका करनाल में है। Indian institute of vegetable research आपका वाराणसी में है। इसके बाद आप देखिए Indian institute of pulse research आपका कानपुर में है। Indian institute of sugar cane research आपका लखनऊ में है। इसके बाद Indian institute of horticulture research आपका बेंगलुरु में है। यहाँ आप ध्यान दीजिए कि Indian institute of horticulture research आपका बेंगलुरु में है और यहाँ आपने क्या देखा था कि central institute of sub tropical horticulture आपका लखनऊ में है। सो ऐसे जो मिलते जुलते चीज़ रहेंगे उनको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, उनसे आप कंफ्यूज मत होइएगा। इसके बाद डायरेक्टोरेट ऑफ राइस रिसर्च आपका हैदराबाद में है। डायरेक्टोरेट ऑफ पल्स रिसर्च आपका कानपुर में है। डायरेक्टोरेट ऑफ मेज रिसर्च आपका न्यू दिल्ली में है। इसके बाद देखिए आप central soil salinity research institute आपका करनाल में है। Central tuber crop research institute आपका त्रिवेंद्रम में है। नेक्स्ट आपका है Indian council of forestry research and education आपका देहरादून में है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया आपका देहरादून में है। तो देहरादून में देखेंगे ना तो ये फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड चीज़ है, जैसे फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया हो गया, काउंसिल ऑफ फॉरेस्ट्री रिसर्च हो गया आपका, आपका यहाँ पे फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट हो गया, wild life institute of India हो गया। So wild life forest related जो चीज़ है वो देहरादून में है, तो एक वहाँ पे आप लॉजिकल गेस ले सकते हैं इसके थ्रू। नेक्स्ट हम देखते हैं तो हिमालयन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका शिमला में है। इसके बाद देखिए आप institute of forest genetic and tree breeding आपका कोयम्बतूर में है। एनिमल वेलफेयर बोर्ड आपका बल्लभगढ़ हरियाणा में। पहले इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में था, बाद में ट्रांसफ़र करके इसको हरियाणा ला दिया गया। नेक्स्ट आपका है botanical survey of India Kolkata में है। National museum of natural history आपका न्यू दिल्ली में है। नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट आपका कानपुर में है। इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका बरेली में है।
नेशनल बनाना रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका तिरछी में है। International crop research institute for semi arid tropics ये आपका हैदराबाद में है। तो यहाँ भी देखिए आपका ये international crop research institute for semi arid tropics, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, यहाँ देखिए अगर आप देखेंगे तो central arid zone research institute ये आपका जोधपुर में है। तो मैं आपको इससे यही दिखाना चाहता हूँ कि बहुत नाम जो है मिक्स मैच वाला है, जैसे ओशन टेक्नोलॉजी से भी कुछ है तो ओशियनोग्राफी से भी कुछ है। सो आप कुछ ट्रिक्स से, कुछ निमोनिक से याद करिएगा कि किसको किसके साथ जोड़ा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट आपका है central research institute for dryland agriculture, ये आपका हैदराबाद में है। नेशनल इनलैंड नेविगेशन इंस्टीट्यूट ये आपका पटना में है, इसको नीनी भी कहते हैं, इसको हम लोग नीनी भी कहते हैं, नीनी, ठीक है। इसके बाद देखिए आप सेंट्रल टोबैको रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका राजमुंदरी में है। नेक्स्ट आपका है कि Indian council for agriculture research आपका न्यू दिल्ली में है। सो यहाँ पे आपका मोटा मोटा जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट थे उनके हेडक्वार्टर्स थे वो ख़त्म हो गए हैं। अगर आप चाहेंगे तो मैं जो वर्ल्ड के इंस्टीट्यूट हैं उनके हेडक्वार्टर्स की भी एक वीडियो बना दूंगा। सो आपके पास जो इंस्टीट्यूशंस और हेडक्वार्टर्स हैं वो कंप्लीट हो जाएं। और इसी तरह मैं कोशिश करूंगा कि थोड़ा-थोड़ा जो Miscellaneous टॉपिक हैं उनको ख़त्म कर दूं और वहां से चीज़ें अगर आपकी आएँ तो आपके पास एक मटेरियल हो जहां से आप इजीली पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से फ़ायदा मिला हो तो इस वीडियो को आप शेयर करिए, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जिनको ये सब चीज़ें नहीं मिलती हैं, सो उनको थोड़ी हेल्प हो जाएगी। और आप इसी तरह मेहनत करते रहिए, एग्ज़ाम बहुत पास आ गया है, अब पूरा जोर लगा दीजिए, अब नो वे आउट है, कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, पूरा जोर लगा दीजिए, पूरी मेहनत करिए और बचे हुए जो पंद्रह बीस दिन है उसमें आप अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे दीजिए। तो दोस्तों आप जम के पढ़ाई करिए। Thank you and God bless you all.